हम ज्यादा तर लिखने के लिए नीली स्याही वाले पेन का उपयोग क्यूं करते हैं जब कि काली स्याही सफेद कागस के लिए बहतर रूपांतरन का कार्या करती है चलिए जानते हैं इसके बारे में सबसे पहले काली स्याही कम उपयोग क्यूं की जाती है जानने के लिए form पर नजर डालिए अब बताईए कि उपर दिया form फोटो कोपी है या फिर form पर काली paint से हस्ताक्षर किए गये है ये बता पाना बहुत मुश्किल है यहीं मुख्य कारण है कि काली स्याही कम उपयोग की जाती है क्योंकि हमारी ज्यादातर प्रिंटीग काले रंग से की जाती है इसलिए printed paper पर किसी अन्य रंग की स्याही उपयोग करके बड़ी आसानी से अंतर पता किया जा सकता है कि किस जगेह पर पेंच लाया गया है लेकिन मुख्य सवाल है नीला रंग ही किन ज्यादा उपयोग किया जाता है इसका कारण मनुव वैग्यानिक और वैग्यानिक है यदि आप रंगों को उनकी आवरतीत तरगधेरिय के आधार पर उन्हें बाटें जैसे चित्र में दिया है तो यहाँ देख सकते है कि लाग रंग की तरगधेरिय सबसे ज्यादा है अर्थात यह बड़ी आसानी से दूर से भी देखा जा सकता है लेकिन ज्यादा देर तक इतनी तरगधेरिय वाले रंग देखना आपकी आँखों के लिए परेशानी हो सकती है इसलिए ज्यादा तरंग देर्धिय के रंगों का उपयोग हम सामान्यता स्याही या पेल में नहीं करते यही कारण है तीचर हमेशा लाग रंग का उपयोग करते है क्योंकि ये बहुत आसानी से नजर आता है लेकिन कभी ध्यान दिया वह जो गोला बनाते है वह हमारी आखों में कितना चुपता है ज्यादा देर तक किसी रंग के संपर्प में रहना है तो कम तरंग देर्धिय वाला रंग सबसे अच्छा है अब सबसे कम तरंग देर्धिय के रंग हमारे पास है, पैंगनी, जामुनी और नीला यहां हम पैंगनी और जामुनी न उप्योग करके नीला रंग उप्योग करते है इसका कारण मनुवग्यानिक है मनोविग्यान के अनुसार नीला रंग काफी देर तक आपको जोड़े रखने में सबसे काड़ है ये आपके अंदर का तनाव कम करता है और एकागरता को बढ़ाता है नीला रंग विश्वास का भी प्रतीक है कभी आपने ध्यान दिया कि सोशल नेटवर्क वेबसाइट, फेस्बुक, ट्विटर, लिंक्टिन में नीला रंग ही क्यों उप्योग होता है क्योंकि वह चाहते है कि आप उनसे घंटों एकागरता से जोड़े रहे वही दूसरी कंपनिया इस रंग का उप्योग वहां करती है जहां उन्हें अपने कस्टमर्स से विश्वास पाना है चुनकी नीला रंग विश्वास एकागरता, लंबे समय तक जोड़े रखने में कारगय और कम तरंग देर्दिय के कारण आखों के लिए बहतर है इसलिए नीले रंग की स्याही पेन के लिए भी उत्तम है